बड़ी खबर, भिवंडी के क्राइम ब्रांच ने आटा मिल पर मारा छापा। एक्सपायरी आटे की नई पैकिंग कर बाजार में फरोख्त करने वाले गिरोह का पर्दाफाश। क्राइम ब्रांच ने बाबा रामदेव की पतंजलि कंपनी का 30 टन एक्सपायरी माल किया बरामद। राशनिंग विभाग का 6 टन गेहूँ भी हुआ बरामद। राजश्री नाम से तैयार ब्रांड को बाजार में बेचने वाले गिरोह के कब्जे से क्राइम ब्रांच ने छः टन माल बरामद करते हुए दो लोगों को गिरफ्तार किया है। भिवंडी क्राइम ब्रांच को एक मिली खुफिया इत्तला के मुताबिक भिवंडी क्राइम ब्रांच ने एक आटा मिल पर छापा मारकर बाबा रामदेव की पतंजलि कंपनी के एक्सपायरी और राशनिंग विभाग के गेहूँ से तैयार होने वाले आटे को मिक्स कर एक नया ब्रांड तैयार कर बाजार में बेचने वाले गिरोह का पर्दाफाश करते हुए दो लोगों को गिरफ्तार किया है। क्राइम ब्रांच के सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार क्राइम ब्रांच को बृहस्पतिवार को खुफिया इत्तला मिली कि अंजूर गाँव के अलीमघर रोड पर स्थित संस्कार स्कूल के पास एक वेयर हाउस में एक फ्लोर मिल चल रही है, जिसमें बाबा रामदेव के पतंजलि के एक्सपायरी और राशनिंग विभाग के गेहूँ से तैयार होने वाले आटे दोनों को मिक्स कर एक नया राजश्री गोल्ड नामी सौ फीसदी चक्की आटा बताकर बाजार में बरो बेचने वाले गिरोह का पर्दाफाश करते हुए इस काला इस काले कारोबार में शामिल दो लोगों को गिरफ्तार किया है। इस इत्तला पर senior police inspector Sheetal Raut, API Suresh Chopde, Prakash Patil, Chaudhary Ravindra Patil के साथ वेयर हाउस पहुँचे तो वहाँ पर पतंजलि के एक्सपायरी आटे और राशन के गेहूँ से तैयार मिक्स कर एक नए ब्रांड को अलग अलग वजन की पैकिंग का काम चल रहा था। क्राइम ब्रांच की टीम ने पतंजलि के 30 टन एक्सपायरी और 5 टन गेहूँ और तकरीबन 6 टन राजश्री गोल्ड नाम से तैयार माल जब्त कर फ्लोर मिल मालिक रमेश शाह और मुंबई के कुरार का रहने वाला बताया जाता है। मैनेजर मनोज कुमार यादव को गिरफ्तार कर भिवंडी कोर्ट में पेश किया। दोनों आरोपियों को 11 अक्टूबर तक पुलिस हिरासत में अदालत ने भेज दिया है।
कुछ तस्वीरें।
खबर दर खबर को वहाँ के लाइव रेट के कुछ फुटेज मिले हैं, जिन्हें आप इस वीडियो में बखूबी देख सकते हैं कि किस तरह पुलिस ने रेड किया और कैसे बाबा रामदेव के पतंजलि का माल बड़ी मात्रा में वहाँ जमा है। राशनिंग विभाग के गेहूँ वहाँ मौजूद हैं और छोटी बड़ी पैकिंग अलग अलग ब्रांड की तैयार है। देखिए कुछ तस्वीरें।